Welcome back. हर साल जोसा की जो काउंसलिंग होती है, सीसैब की जो काउंसलिंग होती है, उससे हमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो 2022 की काउंसलिंग से 2023 के बच्चों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ सीखनी चाहिए कि एक बच्चा था जिसका फर्स्ट अटैम्प्ट में जो स्कोर था वो था 181 और सेकंड अटैम्प्ट में जो उसका स्कोर आया that was 203। तो आप देख सकते हो 181 से 191, 191 से 201, ऑलमोस्ट 20-22 नंबर उसके इंक्रीज हो गए। बट जो उसको अच्छा college मिला, जो उसने चॉइस फिल की थी उसके हिसाब से या जो उसके मार्क्स के हिसाब से उसको college मिला, वो फर्स्ट अटेम्प्ट के जो मार्क्स हैं उन पर उसका रैंक अच्छा था। मतलब उसको वो college जो फर्स्ट अटेम्प्ट के मार्क्स से मिला वो ज़्यादा अच्छा था as compare to second attempt के मार्क्स। तो नंबर तो उसके बढ़े, सेकंड अटेम्प्ट में आप नंबर तो बढ़ा के ले आओगे, ठीक है, बट what matter is कि उस समय हर बच्चा मेहनत कर रहा होगा, हर बच्चा अपना स्कोर बढ़ा रहा होगा। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आप अच्छा स्कोर करो, उससे आपको ज़्यादा अच्छा admission मिलेगा, ज़्यादा अच्छा स्कोर आपका माना जाएगा वो। So all the very best बच्चों, फर्स्ट अटेम्प्ट में पूरा अपना एफर्ट्स लगा दो, ठीक है, और सेकंड अटेम्प्ट को के बारे में मत सोचो, फर्स्ट अटेम्प्ट को ही आपको अपना लास्ट अटेम्प्ट समझ के एफर्ट्स लगाने चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि जब आप सेकंड अटेम्प्ट के लिए जाते हो तो आपके ऊपर प्रेशर भी रहता है कि हमारे फर्स्ट अटेम्प्ट में उतना अच्छा स्कोर नहीं आया था, और सेकंड अटेम्प्ट में मैक्सिमम बच्चे जो आपके कॉम्पिटिटर हैं सभी मेहनत कर रहे होते हैं, तो मार्क्स तो बढ़ते हैं, 20 नंबर बढ़ जाते हैं, 22 नंबर बढ़ जाते हैं, 25 नंबर बढ़ जाते हैं, बट कई बार परसेंटाइल जो है ओवरऑल वो कम हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट्स लगाते रहें। ऑल the very best बच्चों, thank you.